भारत के chief justice of India D Y Chandrachud 10 नवंबर को retire होने जा रहे हैं। उनकी जगह अब सुप्रीम कोर्ट के नए CJI के तौर पर संजीव खन्ना 11 नवंबर को शपथ लेकर लेंगे। हालांकि उनका कार्यकाल भी कोई बहुत लंबा नहीं, बल्कि केवल 6 महीने का ही रहेगा, क्योंकि 13 मई 2025 को वो भी retire हो जाएंगे। बीती 12 अक्टूबर को केंद्र सरकार ने dy chandrachud को एक लेटर भेजकर जब उनसे पूछा कि उनके बाद उनका उत्तराधिकारी कौन होना चाहिए, तो CJI chandrachud ने एक ही बार में जस्टिस संजीव खन्ना का नाम केंद्र को सौंप दिया, जिस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अपनी मंजूरी दे दी। अब अगर जस्टिस खन्ना के सफल करियर की बात करें तो Khanna national judicial academy Bhopal की गवर्निंग काउंसिल के मेंबर हैं। वो commercial law, company law, statutory law, arbitration और क्रिमिनल लॉ के साथ-साथ कई सारी फील्ड्स में वकालत कर चुके हैं। साथ ही कई मामलों में दिल्ली हाई कोर्ट की मदद के लिए एमिकस क्यूरी की भूमिका भी निभा चुके हैं। जस्टिस खन्ना बिल्किस बानो केस में फैसला देने वाली खंडपीठ का हिस्सा भी थे। यहां तक कि उन्होंने ही अरविंद केजरीवाल को अंतरिम बेल भी दी थी।